Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Unfold Learning. और आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए ICSE concise mathematics class 10th का solution video from selina publication। और इसका हम यूनिट 1 COMMERCIAL MATHEMATICS की chapter 1 GST का exercise 1a हम सॉल्व कर रहे थे। और इसमें क्वेश्चन नंबर 1 से लेके क्वेश्चन नंबर 8 तक के solution हम ऑलरेडी कर चुके हैं, प्लस द इंट्रोडक्शन पार्ट जहाँ पर कुछ फॉर्मूले बेस्ड चीज़ें समझाई गई हैं। अगर आपने वो मिस कर दिया है तो please do have a look in the PLAYLIST जहाँ, जो कि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की है। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 के साथ। A dealer in Mumbai supplied some identical item at the following prices to a dealer in Delhi. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुंबई से दिल्ली आया है, मतलब ये इंटर स्टेट है। Find the total amount of the bill. तो अमाउंट ऑफ द बिल में क्योंकि ये इंटर स्टेट है तो इसमें सिर्फ और सिर्फ IGST लगेगा। एक स्टेट से दूसरी स्टेट में ट्रांसफर हुआ है तो ट्रांजैक्शन जो भी होता है वो IGST के अंदर होता है। हमको रेट ऑफ आइटम गिवन है, क्वांटिटी गिवन है, डिस्काउंट परसेंटेज गिवन है और SGST गिवन है। इसमें IGST आपको मेंशन नहीं है, लेकिन हम बता सकते हैं कि SGST से कि IGST कितना होगा। इट इज 2 टाइम्स, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये 999% SGST है तो वो IGST में कितना हो जाएगा, इसका डबल, दैट इज 18%। तो हम प्रीवियस क्वेश्चंस कर चुके हैं, उसमें मैंने ये सारी चीज़ें समझाई हुई हैं। अब इस क्वेश्चन में आप देख सकते हैं ये कुछ चीज़ें मेंशन है डैश करके, मतलब इसमें डिस्काउंट नहीं गिवन है। तो मैं इसको रिक्रिएट करूंगी। यहाँ पर ये आपको गिवन है रेट पर आइटम। तो रेट पर आइटम में हमारे पास है 180, 260, 310 एंड 175। और आपको क्वांटिटी गिवन है, क्वांटिटी है यहाँ पर 10, 20, 30 एंड 20। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें नेट MRP मिल जाएगी। सो टोटल MRP हम यहाँ से निकाल देंगे मल्टीप्लाई करके। So this is going to be 1800। इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू सिक्स ट्वेल्व, वन कैरी ओवर, फाइव टू डबल जीरो। इसको मल्टीप्लाई करेंगे नाइन थ्री डबल जीरो और इसको मल्टीप्लाई करेंगे वील गेट 3500। तो ये तो आ गया हमारे पास MRP। अब हमको कुछ चीज़ों में डिस्काउंट परसेंटेज गिवन है, इसमें नहीं गिवन है, इसमें 20% डिस्काउंट है, इसमें नहीं गिवन है, इसमें 30% डिस्काउंट है। तो इसकी डिस्काउंट वैल्यू हम निकाल देंगे। तो यहाँ पर डिस्काउंट वैल्यू इसके लिए नहीं रहेगी, इसके लिए हम निकाल देते हैं for the second part, second case के लिए। So this is going to be 20% of 5200। So 20 divided by 100 multiplied by 5200, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। तो इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे 4, 5 टू ज़ा 10, सो Four zero is the discount value. इसमें नहीं है, इसमें है फोर्थ वाले पार्ट में, that is 30% of 3500। So 30% multiplied by 3500, ये कैलकुलेट करेंगे, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो। ओके, अब हम यहाँ पर इसकी सेलिंग प्राइस फाइंड करेंगे। तो जो सेलिंग प्राइस होगी that is going to be discount, MRP से डिस्काउंट हम माइनस कर देंगे। तो पहले वाले में तो है ही नहीं, तो ये तो एज इट इज ही रहेगा। इसमें हम 5200 that is the MRP से हम ये डिस्काउंट 1040 माइनस कर देंगे। सो 0 6 1 4, सो 4160 is the selling price for this. यहाँ पर इसको डिस्काउंट नहीं है, सो 9300 एज इट इज हम ले लेंगे। इसमें है ये माइनस करके सेलिंग प्राइस हम निकाल देंगे, that is 3500 माइनस 1050। सो ये आ गया 0, यहाँ आ गया 5 4 2, सो 2450, तो इसका ये सेलिंग प्राइस हो गया। अब हमको निकालना है IGST। तो यहाँ पर SGST गिवन है, वही चीज हम डबल करके IGST से कैलकुलेट कर देंगे। सो IGST की परसेंटेज सब में 18 हो जाएगी, डबल हो जाएगी। अब हम IGST वैल्यू फाइंड कर देंगे। तो IGST for first case will be 18% of, first case के लिए हम IGST निकाल रहे हैं, that is 18% of 1800। So 18 divided by 100 multiplied by 1800, 18 का स्क्वायर होता है 324, तो यहाँ पर आ गया आपके पास 324। Similarly for the second case it is 18% of 4160, so 18 divided by 100 multiplied by 4160, ये 0 से ये 0 कैंसिल, सो 748.80 यहाँ पर आ जाएगा 748.8। सिमिलरली आप थर्ड केस का भी निकालेंगे तो ये आ जाएगा 1674 और यहाँ आ जाएगा 441। तो अब हम निकालेंगे इसमें टोटल अमाउंट ऑफ बिल। तो अमाउंट ऑफ बिल के लिए हम यहाँ पर टोटल जो सेलिंग प्राइस होगा उसमें IGST ऐड कर देंगे। तो टोटल सेलिंग प्राइस हम यहाँ से कैलकुलेट कर देते हैं। सो ये आ जाएगा 0, इसको टोटल करेंगे तो 11, 1 carry over 7, then we'll get 17,710 plus the IGST, इसका भी हम टोटल कर लेंगे। This is going to be 3187.8। अब इन दोनों को जब हम टोटल करेंगे that would be the amount of bill, that is rupees 20,897.8। So this is the total amount of bill that he need to pay. Next is question number 10. MS Unique Traders Delhi provided the following services to MS Geeta Trader Trading Company in Kanpur UP. अब दिल्ली से यूपी दोनों में चेंजेस हैं स्टेट में, सो यहाँ पर भी इंटर GST लग रहा है, इंटर ट्रेड है ये, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, आईजीएसटी अप्लाई करेंगे। Find the amount of bill. यहाँ पर number of service, cost of each bill and GST percentage given है, तो हम इसको रीफ्रेम कर लेते हैं। Number of services that is 8, 12, 10 and 16. Cost of each that is 680, 320, 260 and 420. 260, 420. तो इससे हम कंप्लीट का एमआरपी फाइंड कर सकते हैं इन दोनों को मल्टीप्लाई करके। तो अगर एक चीज़ की वैल्यू इतनी है और आठ बार आठ सर्विस मतलब एट टाइम ये सर्विस यूज़ हुई है, तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा 5440। इसको भी मल्टीप्लाई कर देंगे 0 384, this will be 2600 और इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे this will be 6720। तो दिस इज दी एमआरपी। इसी को ही हम सेलिंग प्राइस कर देंगे बिकॉज यहाँ पर कोई भी डिस्काउंट नहीं है। अब हमको GST का जो परसेंटेज गिवन है दैट इज 5, 12, 18 एंड 12, तो यही हमारा आईजीएसटी हो जाएगा। जो भी परसेंटेज GST गिवन है इसी को ही हम आईजीएसटी अज्यूम कर लेंगे। अब हमको आईजीएसटी की वैल्यू फाइंड करनी है। सो 5% ऑफ 5440, सो 5 अपॉन 100 मल्टीप्लाइड बाय 5440, ये 0 से ये 0 कैंसिल, 5 4 ज़ा ये कैंसिल हो जाएगा 2 टाइम्स, 2 2 ज़ा 4, 2 7 ज़ा 2 2 ज़ा 272 is for the first part. अब हम निकाल देते हैं सेकेंड के लिए 12% ऑफ 3840, मतलब 12 अपॉन 100 मल्टीप्लाइड बाय 3840, ये 0 से ये 0 कैंसिल। इसको जब हम सॉल्व करेंगे it is approximately 460.8। Next is 18% of 2600, that is 18 divided by 100 multiplied by 2600, ये 0 से 0 cancel, we'll get 468 here, and the next part is 12% of 6720. So 12 divided by 100 multiplied by 6720.
इसको भी जब हम सॉल्व करेंगे this will give 806.4। तो यहाँ पर हम इनकी वैल्यूज लिख लेते हैं 272, next is 460.8, next is 468 and 806.4। तो अब हम टोटल इसका सेलिंग प्राइस और IGST कैलकुलेट कर देते हैं। इसको ऐड करेंगे, 0 0 1 carry over, this is going to be 6 and 18. Next on adding this will give 12, decimal 1 carry over, 7 0 20. तो अब हमारे पास amount of bill that is going to be the MRP or the selling price plus the IGST, that is rupees 18,600 plus rupees 2007.20. इसको जब हम टोटल करेंगे this is going to be rupees 20,607.20. So hence this is the amount of bill. Question number 11. The tax invoice of a telecom service in Surat shows the cost of services provided by it as rupees 750. तो ये आपको cost of service given है 750. If the GST rate is 18%, find the amount of bill. तो हम 18% of this cost जो भी सर्विस की लगी है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं cost of service is rupees 750 and rate of GST is 18%. So GST will be 18% of, this is the total cost, that is 750. So 18 divided by 100 multiplied by 750, ये 0 से ये 0 cancel. On solving this we'll get the value as rupees 135. तो ये हमारे पास GST आ गया है। तो amount of bill will be equal to cost of the service plus the GST. जो भी कॉस्ट है that is rupees 750, इसमें हम GST rupees 135 add कर देंगे। So that is going to be rupees 885, that is the amount of bill. Question number 12. Miss Pratima took health insurance policy for her family and paid rupees 900 as SGST. Find the total annual premium including GST paid by her for this policy, the rate of GST being 18%. तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं let total premium B X, ठीक है। और हमको एस जी एस टी गिवन है दैट इज रुपीज 900। अब हमको ये पता है कि अगर हम एस जी एस टी इस पर अप्लाई करते हैं, अगर rate of GST is 18%, तो percentage S G S T that will be half of this GST that is 9% and half of will be CGST that is again 9%. तो मतलब अगर हम 9% ऑफ एक्स निकालते हैं that is equal to SGST value. तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं SGST is percentage of SGST multiplied by X. तो हमारे पास ये है 900 and this is 9% of X, that is 9 upon 100 multiplied by X. तो यहाँ से हम इसकी एक्स की वैल्यू निकाल देंगे, 900 मल्टीप्लाइड बाय 100 ये इधर चला जाएगा divided by 9, so this is going to be 100। So ये आ गया आपके पास रुपीज 10,000, फोर जीरोज है, सो इट इज 10,000। तो टोटल प्रीमियम हमने निकाल दिया है कितना, 10,000। अब उसने GST जो पे किया है 18%, उससे आपको इसकी GST वैल्यू भी फाइंड करनी है। अब एसजीएसटी तो हमें गिवन है, इसके साथ हम इसका क्या निकालेंगे, सीजीएसटी। तो जो हमारा एसजीएसटी है दैट इज रुपीज 900 और सीजीएसटी भी हमारा क्या हो जाएगा, 9% ऑफ रुपीज दिस 10,000, ठीक है ना। तो ये भी 900 ही आएगा, ठीक है। सॉल्व करने के बाद this is also going to be 900। Equal होता है लेकिन हम डायरेक्टली इक्वल नहीं लिखते हैं, इसको हम कैलकुलेट करके ही लिखेंगे। कभी भी दोनों को इक्वल ना लिख देना अपने आप कि ये दोनों इक्वल हैं, इक्वल नहीं होते, इनकी वैल्यूज ऑलमोस्ट इक्वल रहती है, ठीक है ना। तो अगर हमको total, total value with GST लिखना हो then it will be rupees जो भी इसकी प्रीमियम की वैल्यू है plus SGST that is 900 plus CGST that is again 900। तो टोटल हो जाएगा हमारे पास rupees 00811। So 11,800 is the total value of the premium including GST.
Next is question number 13. Mr. Malik went to a tour in to Goa. He took a room in the hotel for 2 days at the rate of rupees 5000 per day. On the same day, his friend John also joined him. The hotel provided an extra bed, charging rupees 1000 per day for the bed. How much GST at the rate of 28% is charged by the hotel in the bill to Mr. Malik for both the days? तो सबसे पहले जो हमारे पास टोटल अमाउंट आएगा, total amount without GST, that will be rupees 5000 plus rupees 1000, क्योंकि ये दो दिन के लिए रुके थे और सेम डे उन्होंने ज्वाइन कर लिया था, so that would be multiplied by 2। तो 2 डेज के साथ ये मल्टीप्लाई हो गया, मतलब रुपीज 6000 को हमने 2 से मल्टीप्लाई किया, so that is rupees 12,000। ठीक है, अब इस पे GST का रेट है 28%, so GST will be 28% of rupees 12,000। तो यहाँ पर 28 divided by 100 multiplied by 12,000, ये 0 से ये 0 cancel, so this is going to be rupees 3360। तो ये तो आपके पास आ गया है GST। So how much GST 28% पे लगा, that is 3360 rupees for both the days. So hence these are the solutions and I hope आपको मेरे solution वीडियो ज़रूर पसंद आ रहे होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप मेरे चैनल के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके या फिर मेरे टेलीग्राम ग्रुप जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की है वहाँ से आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं। अगर वो लिंक नहीं भी ओपन होती है, you can search me directly on Telegram by the name unfold learning. At last, please do share my videos with your family and friends and don't forget to subscribe my channel. Thank you for watching. See you in the next video.